भारत में प्रत्येक वर्ष श्रावण पूर्णिमा के दिन संस्कृत दिवस मनाया जाता है, जिसका प्रारंभ सन उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी के भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के उस आदेश से हुआ, जिसमें केंद्रीय तथा राज्य स्तर पर संस्कृत दिवस मनाने का निर्देश किया गया था। इस निर्देश में श्रावण पूर्णिमा को ही संस्कृत दिवस के रूप में स्वीकार किया गया, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इसी दिन से प्राचीन भारत में नया शिक्षा सत्र प्रारंभ होता था। गुरुकुल में विद्यार्थी इसी दिन से अध्ययन प्रारंभ करते थे, जो पौष मास की पूर्णिमा तक चलता था। फलतः श्रावण पूर्णिमा को ही संस्कृत दिवस के लिए उपयुक्त तिथि मानी गई। संस्कृत दिवस या संस्कृत सप्ताह मनाने का उद्देश्य संस्कृत भाषा के प्रति जागरूकता उत्पन्न करने के साथ उसे संरक्षण एवं संवर्धन प्रदान करना माना जाता है। पाणिनि व्याकरण की सर्वमान्यता के कारण इस देश की समस्त भाषाओं ने संस्कृत के वर्णक्रम को अपनाया है। फलस्वरूप संस्कृत का व्यापक प्रसार हुआ तो उसने देश की अन्य भाषाओं को आत्मसात कर प्रभावित किया और अपने शब्द भंडार को समृद्ध किया। विश्व की अन्य भाषाओं पर भी संस्कृत का प्रभाव देखा जा सकता है। इसी से भारत की पहचान और अस्मिता है। यह भारत का धरोहर है। वस्तुतः भाषा ही वह तत्व है जिसके द्वारा हम अपने मनोभावों को व्यक्त करते हैं। भाषा जीवन में उस प्रकाश के समान है जिसके न रहने पर तीनों लोक घोर अंधकार के समान हो जाता है। अतः भाषाओं का संरक्षण करना मानव का परम कर्तव्य है। भाषा जीवन ज्योति है। यह लोगों को बांटती नहीं है, अपितु जोड़ती है। भाषा सबकी होती है। संस्कृत भी सबकी बात करती है, इसलिए यह सबकी है। संस्कृत की महत्ता इस बात से भी सिद्ध होती है कि संस्कृत का संपूर्ण भारत के विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय के अतिरिक्त दुनिया के 250 से ज्यादा विश्वविद्यालयों में अध्ययन अध्यापन होता है। इस तरह संस्कृत में रोजगार का भी बड़ा क्षेत्र है। संस्कृत पढ़कर व्यक्ति विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय में अध्यापक, प्रधानाचार्य, प्राचार्य, कुलपति, सेना में धर्मगुरु, सरकारी या गैर सरकारी संस्थानों में शोध सहायक, अनुवादक, संस्कृत समाचार पत्र पत्रिका का संपादक, आकाशवाणी या दूरदर्शन में संवाददाता, ज्योतिष कर्मकांड का क्रियान्वयन तथा प्रशासनिक सेवा में अपना योगदान दे सकता है। साथ ही शोध के क्षेत्र में भी संस्कृत में बहुत अधिक संभावनाएं हैं। बौद्धिक, वैदिक, पौराणिक तथा शास्त्रीय विषयों में जीवन से जुड़ी अत्यधिक सामग्री विद्यमान है, जिसे शोध के माध्यम से लोकोपयोगी बनाया जा सकता है। संगणकीय उपयोग के लिए भी संस्कृत भाषा की महत्ता दिनों दिन बढ़ रही है। पश्चिमी संगणक शास्त्रज्ञ ऐसी भाषा के खोज में थे जिसका संगणकीय प्रणाली में उपयोग कर उसका संसार की किसी भी भाषा में उसी क्षण रूपांतरण हो जाए। उन्हें ऐसी भाषा के रूप में संस्कृत ही मिली। संस्कृत जीवन दर्शन की भाषा है। इसमें निहित संस्कारों, मूल्यों, नैतिक विषयों के अनुपालन से एक श्रेष्ठ समाज का निर्माण किया जा सकता है। ऐसे दार्शनिक और समाज सुधारक के रूप में भी संस्कृत का विशिष्ट महत्व है। इन्हीं सब विषयों को ध्यान में रखते हुए नई शिक्षा नीति में भी संस्कृत को विशेष महत्व दिया गया है। संस्कृत का रोजगार की दृष्टि से अन्य भाषाओं की तरह ही महत्व है। वेद, उपनिषद, पुराण, महाकाव्य, नाटक, गद्य काव्य आदि पर फिल्म और धारावाहिक दूरदर्शन जगत में धूम मचाए हुए हैं। संस्कृत का अध्येता उनकी कथाओं को बहुत अच्छा लिख सकता है। वही संस्कृत के भाव और विषय के साथ न्याय कर सकता है। संस्कृत के महत्ता के संबंध में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, अगर मुझसे यह पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा खजाना क्या है और श्रेष्ठतम विरासत क्या है, तो असंदिग्ध रूप से यही कहूँगा कि संस्कृत भाषा और साहित्य और जो कुछ उसमें है यह उत्कृष्ट विरासत है और जब तक यह जीवित रहेगी तब तक भारत की मेधा अक्षुण्ण रहेगी। स्वर्गीय सुषमा स्वराज ने भी कहा है कि संस्कृत में शब्दों का अपार भंडार है। रचनाकार अपने व्यक्तित्व के अनुसार उसे चुनता है। जैसे लंका विजय के समय राम और रावण के स्तोत्रों में रामचरितमानस में लिखा गया है, लेकिन दोनों अपने स्वभाव के अनुसार शब्द का प्रयोग किए हैं, जिससे उनमें पर्याप्त अंतर दिखाई पड़ता है। अभी अभी भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी अपने मन की बात में भी कहा है कि संस्कृत दुनिया की सबसे प्राचीन भाषाओं में से एक है। इसे कई आधुनिक भाषाओं की जननी भी कहा जाता है। संस्कृत अपनी प्राचीनता के साथ साथ अपनी वैज्ञानिकता और व्याकरण के लिए भी जानी जाती है। भारत का कितना ही प्राचीन ज्ञान हजारों वर्षों तक संस्कृत भाषा में संरक्षित किया गया है। योग, आयुर्वेद, फिलासफी जैसे विषयों पर रिसर्च करने वाले लोग अब ज्यादा से ज्यादा संस्कृत सीख रहे हैं। संस्कृत के विषय में कहा जाता है कि भारत की दो प्रतिष्ठाएं हैं, संस्कृत और संस्कृति। भारतस्य प्रतिष्ठे द्वे, संस्कृतम संस्कृतिश्च। यह संस्कृत की महत्ता का सर्वकालिक और आधिकारिक बयान है। भारत का संस्कृत से संबंध शरीर और आत्मा का है। दोनों एक दूसरे के बिना निष्प्राण है। संस्कृत भाषा की ऐसी विशेषता है कि इसमें लिखे या सुने हुए शब्दों का अर्थ न समझने पर भी उसकी चैतन्यता और सात्विकता का बोध होने लगता है। इसके शब्द माधुर्य से मन मस्तिष्क पुलकित हो उठता है। भाषा वैज्ञानिकों का मानना है कि निरुक्त आदि का संस्कृत ध्वनि विज्ञान के दृष्टि से भी विशेष स्थान है। इन सबसे भिन्न संस्कृत की सबसे बड़ी विशेषता उसकी जीवन दृष्टि है। यह थके हारे समाज को एक दृष्टि प्रदान करती है, जिसका परिणाम सुखद और निरापद है। संस्कृत भारतीय साहित्य व समाज के भव्य विचारों का दर्पण है। यहाँ जीवन निर्वाह के लिए शास्त्र और साहित्य का मधुर सामंजस्य स्थापित है। भारतीय समाज का मेरुदंड गृहस्थ आश्रम को माना जाता है, जिसे संस्कृत काव्यों में भलीभांति स्वीकार भी किया गया है। संस्कृत ही गार्हस्थ धर्म की सांगोपांग व्याख्या करती है। वेद, वेदांग, उपनिषद, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा, वेदांत आदि दर्शन मूल रूप से संस्कृत में ही विद्यमान है। धर्मशास्त्र हमारे जीवन का व्यवहार शास्त्र है, वह भी संस्कृत में ही है। अतः इन्हें समझने, जानने के लिए संस्कृत के ज्ञान का आवश्यक है। संस्कृत ही समाज के आचरण और व्यवहार को अनुशासित करती है। संस्कृत साहित्य का आद्य महाकाव्य वाल्मीकि रामायण गार्हस्थ धर्म की धूल पर घूमता है। यहाँ महाराज दशरथ का पितृत्व, कौशल्या का आदर्श मातृत्व, सीता का सतीत्व, भरत और लक्ष्मण का त्याग, सुग्रीव की मित्रता और सबसे अधिक रामचंद्र का आदर्श पुत्रत्व भारतीय जीवन और गृहस्थ जीवन की चरम सीमा को रेखांकित करता है। इन सब की अभिव्यक्तियों से संस्कृत वांग्मय चमत्कृत हो जाता है। वहीं महाभारत भी धर्म विजय के लिए प्रसिद्ध है। इसी रूप में कालिदास, माघ, भारवी, भवभूति, श्रीहर्ष के विमल काव्यों से अभिनव एवं शुभ आचरण व्यवहार की सीख मिलती है, जिसका प्रभाव स्वर्गीय सुखों से मानव मन पर कम नहीं पड़ता है। संस्कृत भाषा व साहित्य के साथ साथ वह हमें अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, नीतिशास्त्र तथा आयुर्वेद और योग को वरदान के रूप में प्रदान करती। राष्ट्रीय भावना, पर्यावरण, विश्व बंधुत्व की भावना से आज संपूर्ण विश्व संस्कृत के ज्ञान गरिमा से प्रभावित है। संस्कृत हमारे जीवन के समीप की भाषा है, जहाँ वैदिक युग से ही लोक जीवन की संवेदना और जीवन दशा का चित्रण मिलता है। कालिदास, बाणभट्ट, दंडी ऐसे कवियों की रचनाओं में हमारे लोक जीवन की स्पष्ट झलक मिलती है। इसलिए संस्कृत को केवल कर्मकांड की भाषा कहना उचित नहीं है। कर्मकांड का संस्कृत में क्षेत्र तो लगभग दो प्रतिशत ही होगा, शेष तो शास्त्र, साहित्य और समाज से भरा पड़ा है। यह एक स्वस्थ राष्ट्र की संकल्पना को पूर्ण करने वाली भाषा है। तत्व ज्ञान और यथार्थ पर आधारित भारतीय दर्शन का मूल स्रोत संस्कृत ही है, जहाँ आत्मा और ब्रह्म के विलक्षण स्वरूप का प्रतिपादन किया गया है। श्रीमद् भगवद गीता, ब्रह्मसूत्र, विष्णु सहस्त्रनाम, अनुगीता, भीष्मवत्सराज, गजेंद्र मोक्ष जैसे आध्यात्मिक तथा भक्तिपरायण ग्रंथों से भला कौन परिचित नहीं है, जिसके आध्यात्मिक ताना बाना में संपूर्ण ब्रह्मांड समाहित है। संस्कृत को धर्मनिरपेक्ष भाषा कह सकते हैं। अकबर के समय में अलोपनिषद की रचना की गई थी। दारा शिकोह और अब्दुल रहमान खान खाना जैसे मुगल सामंतों ने वेद, उपनिषद तथा श्रीमद् भगवत गीता का अनुवाद फारसी और उर्दू में कराया था। खान खाना तो संस्कृत के अच्छे कवि थे। उन्होंने खेद कौतुकम जैसे ग्रंथ का प्रणयन संस्कृत भाषा में किया है। उनका लिखा हुआ गंगाष्टकम तो संस्कृत का उत्कृष्ट रत्न है। संस्कृत भाषा को दैवी भाषा कहने का उद्देश्य भी यही है कि इससे दिव्यता प्रकट होती है। यह बुद्धि एवं विचार को शुद्ध रखने वाली भाषा है। यह भेद नहीं, अभेद की बात करती है। यह केवल शास्त्रीय रूप से ही समृद्ध नहीं है, बल्कि मनोरंजनात्मक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। यहाँ पंचतंत्र, हितोपदेश तथा कथा सरित सागर जैसे ग्रंथ हैं। आज हम लगातार कौशल विकास की बात कर रहे हैं कि किस प्रकार विद्यार्थियों में कौशल उत्पन्न किया जाए। इस संबंध में कथा सरित सागर के कथाओं का विशेष महत्व है। इसके कथाओं के अध्ययन से विद्यार्थियों में स्वतः कौशल विकास होने की संभावना है। कादम्बरी और दस कुमार चरित के अनेक पक्ष मानव मन को रंजित करते हैं। यहाँ अभिज्ञान शाकुंतलम और उत्तर रामचरितम भी है, जो थके हारे मानव के लिए आश्रय स्थल है। यह संस्कृत सबके सुख और कल्याण का विधान करती है। इसमें कहीं भी द्वेष, घृणा आदि का भाव नहीं है। इसलिए संपूर्ण मानव जाति का यह कर्तव्य है कि सभी लोग संस्कृत को अपनाएं और जीवन का नवनिर्माण करें। आज भारत में जी ट्वेंटी का आयोजन हो रहा है। जी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का मुख्य मंच है। यह सभी प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मुद्दों पर वैश्विक संरचना और अधिशासन निर्धारित करने तथा उसे मजबूत करने पर बल देता है। संस्कृत विश्व को एक परिवार मानती है। सबके भरण पोषण की बात करने वाली यह भाषा है। विश्व की मंगल कामना करती है। सबके जीवन में अर्थ का समान महत्व। कवि दंडी का कहना है कि सभी कार्य धन से सिद्ध होते हैं। यहाँ धन की शुद्धता पर बल दिया गया है। अन्याय या पाप से अर्जित धन को अच्छा नहीं माना गया है। महाभारत का कहना है कि धन में सब कुछ विराजमान है। समाज में धनी मनुष्य ही जीवित है, निर्धन तो मृतप्राय है। आचार्य भर्तृहरि भी कहते हैं कि सभी गुण सोने, गोल्ड यानी अर्थ में विद्यमान रहता है। इसलिए संस्कृत में आर्थिक मुद्दों पर भी चर्चा की गई है, जिससे एक समृद्ध संपन्न राष्ट्र का भाव उद्घाटित होता है। अतः हम कह सकते हैं कि संस्कृत भाषा को व्यापक रूप से देखने की आवश्यकता है। यह संपूर्ण विश्व की भाषा है। यह किसी एक समुदाय, वर्ग या देश की भाषा नहीं है। यह सबकी है। इसका संरक्षण और संवर्धन करना सबका कर्तव्य है।